तो वाई MIUI 9.6.2 में 20 नए फीचर्स आ चुके हैं हाई गाईस में नाम है कुलबुशन और आप देख रहे के के वर्डोर आज किस वीडियो में आपको रिविवीव करके दिखाने वालों और आपको डाउनलोड लिंक भी दिने वालों और आपको बताने वालों कैसा आप इंस्ट्रॉल कर सकते हैं MIUI 9.6.2 को अपने Redmi Note 5 Pro में जो कि आपका स्टेबल अपडेट है और यह आचुका है Redmi Note 5 Pro में अगर को बटाद खीरियों कि आपकोम इस को बिता इंस्ट्रॉल करना और अगर आपने डाउन Nepal कर लिया या करने वाला है तो इससे पहले वीडियो देख लो कि की मां आपको बताने वाल Łuk relação में कि अम्हें दॉख습니까 मतलब मैं इसको किया का इन्हें तक देख भी आग तो जैसे कि आपको पता होगा Redmi Note 5 Pro के साथ पता नहीं शाओमी के जो तो सबसे पहले फीचर की बात करें तो हमें इसके आइकन में जो थी गूगल की जो आइकन थे गूगल एप्लिकेशन है उसमें हमें राउंड राउंड मिलता था लेकिन आप हमें डारेक्टली मिलता है तो शायद आप समझ गए होंगे मैं क्या चीज़ कहना चाहरा हूं तो वह अभी आपको नहीं मिलता है और दूसरी नई चीज़ की बात करें तो आपको व्यू एल्टी का नया साइन मिला है तो जो आपको सैंसन वगेरा के फोन में मिलता था तो वह चेंज होकर हमाई रैड्मी नोट 5 प्रो में भी आ चुका है क्योंकि पहला जो वोल्टी का वह काफे बड़ा था और काफे जगा घेरता था तो इस बार यह काफी अच्छी चीज हो गई है और तीसरी जो नई चीज़ है वह हमारी क्लॉक में चेंज करा गया है तो अगर आप देखेंग तो आप क्लॉक जो हमारी सैंटर माच चुके है और जो इसका फॉन्ट है वह बोल्ड हो चुक है मतलब को थोड़े मोटे अक्षर में दिखेगा और जो इसमें नई चीज की बात करें तो इसमें हमें सेक्ष्ट लेवल यह वह भी अपडेट कर दिया गया और हमें जुलाइब का सिक्ष्ट लेवल हमें मिल जाएगा और अब आप इसमें एफ वाल्ट क चला जाएगा तो यह भी काफि कमाल की बात है तो एक बात करें नहीं चीज़ की बात करें तो हम इसमें की बात करते का मिलता है तो बच पूरी जूम जो था वह नहीं होता है आप जो आपको नॉर्मल दूरी से आपको पोट्रेश उट लिया जाता सिफ वहीं ले सकते हैं जूम करके आप नहीं ले सकते हैं तो यह भी अगले अपडेट में शायद आपका फिक्स हो जाए तो अगली चीज की बात करें तो इसमें आपको इसमें भी wallpapers मिलने लगे हैं मतलब आपको जो pre-installed wallpapers है उनमें भी आपको MIUI 10 के wallpapers मिल जाएंगे तो आपको अलग से install करने की जोरत नहीं पड़ेगी तो आप देख सकते हैं MIUI 10 वाले आपको wallpapers मिल जाएंगे तो आप इसको apply कर सकते हैं और इसको use कर सकते हैं तो मैंने live wallpapers मिलेगा तो यहाँ पर अभी आपको live wallpapers अवलेवल नहीं है जबी भी अवलेवल होगे तो आप यहाँ से उसको check कर सकते हैं और जो अगली चीज की बात करें वह आपको settings में मिलती है अगर आप settings में जाएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे apps में तो इंस्टॉर्ड लिए उनको update कर पाएंगे और जो अगली चीज नहीं मिलते हैं वह आपको मिलती है music player में तो आप music player देखेंगे तो इसमें थोड़ा UI में change कर दिया गया और यहाँ पर आपको कुछ difference मिलेगा तो पहले यह यहाँ पर कुछ इस तरह सा अरेंज नहीं थी अब यह कुछ इस में features मिलेंगे और इसमें आपको एक चीज और नहीं मिलती है तो वह आपको settings में मिलेगी और sim cards and mobile data में मिलेगी और यहाँ पर आपको मिलेगी डूएल वोल्टी का support मिलता था और आपको डूएल वोल्टी का भी support मिल जाएगा तो आप वोल्टी दोनों SIM में यूज कर पाए इसमें तो second space जो है उसमें आपको कुछ different आपको UI मिलेगा तो आप इसको भी देख सकते हैं और इसमें जो नहीं चीज की बात करें इसमें एक और नहीं चीज आई है जो कि आपको messaging app में तो यहां पर जैसा कोई करना चाहते हैं तो क्योंकि हमारा कोई personal number तो है नहीं तो इसको जो हम reply करें तो इसमें आपको कुछ अगर मैसेज आएगा तो यहां पर आपको यहां पर जैसे हमारा तो यहां पर हमें पहले नहीं दिखा था और अब यह दिखाने लगा है तो यह भी हमें नई चीज में मिलती है और और नहीं चीज के बात करें तो आपको कुछ नए sound effects मिलेंगे मदला अगर आप charging tone चेक करेंगे तो वह भी change हो चुकी है तो charging करते time भी आपको change मिलेगी और charging अगर आप निकालते है charging disconnect करते है तो भी आपको नए sound effect मिलेगा तो अब अगर आप screenshot का sound effect चेक करेंगे तो वह भी थोड़ा सा change हो चुका है पहले जैसा ही है लेकिन थोड़ा सा आपको difference मिलेगा तो कुछ इस तरह का आपको screenshot का effect मिलेगा और इसमें अगर आप PUBG की बात करें तो इसमें PUBG में आपको अभी भी HD graphics का option नहीं मिलेगा जो आपको पहले नहीं मिलता था वह अभी है आपको नहीं मिलता है तो वह PUBG का problem है शायद आपको PUBG के update में वह fix कर दिया जाएगा तो यह आज मैं दो बजे इसको इसको in स्टोल करने की कोशिश कर रहा था लेकिन अब Anime टाइन इसको भी है6 बज़े इंस्टाल होगा और मैं शै बजय वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो दुपर के दो बज़़े में से कोशिश कर रहा था लेकिन अब 6 बज़े तक आ重 प्डेट गडवगे शुराइश को डांटीट अग्डवाई पनॉ लगबग तो में इसको डाउनलोड करना चाहे इंडॡवू पर देसे उसमें एरर या फिर मैंने न की फुल रोम डाउनलोड करिए और फुल मैं डाउनलोड करने बैठा तो मेरी स्पीड आ रही थी 100 kbps की और कभी-कभी 50 kbps तक किया जाती थी क्यों मेरे पाइच जियो का इंटरनेट है ना तो इसलिए स्पीड गम आ रही थी तो मैंने वह एक दो मुवी देखी और इतना मेरा अपडेट डाउनलोड होगी और मैंने उसी में आपको steps दे रखे कैसे कैसे आप उसको install कर सकते हैं तो आप अगर MIUI 9.5.19 पर हैं तो सिर्फ आपको लगबाग 580 MB डाउनलोड करने पड़ेगी जो कि आपकी OTA अपडेट कियोगी तो आप उसको डाउनलोड करके install कर सकते हैं और अगर आप किसी और वर्जन पर है 580 MB डाउनलोड करके देखना फिर बार में फुल रॉम डाउनलोड करके देखना अगर आपको कुछ error मिल जाता है तो इस बार अपडेट काफी कमाल गा है मुझे काफी अच्छे में रिजल्ट्स मिले हैं तो आपको भी अपडेट पसंद आया होगा और आप इसको बिंदा से दिए कि लाठ आपको अपको बार जाता है तूम